ये हैं श्री प्रेम भिक्षु जी महाराज। ये अधिकतर हरिद्वार में रहा करते थे और कभी-कभी वृंदावन में भी आकर रहते थे। इनको श्री राम जय राम जय जय राम ये नाम कीर्तन सिद्ध था, अर्थात राम नाम का प्रताप इनके शरीर में प्रकट था। ये जब नाम कीर्तन करते थे तो आंसुओं की धार ऐसी चलती थी और ऐसे जोर से पसीना निकलता था शरीर से, और ऐसे इनके रोंगटे खड़े होते थे कि लोग देख करके भाव विभोर हो जाते थे और नए आदमी तो डर जाते थे कि ये क्या हो गया इनको। और नाम कीर्तन करते हुए नृत्य करते रहते थे, किसी को देखते नहीं थे अधिकतर, वो या तो नेत्र बंद रहते थे या भगवान के लिए ऊपर देखते रहते थे। हो सकता है भगवान की कोई झांकी इनको दिखलाई पड़ती हो। एक बार ये द्वारका जी में गए और वहाँ इन्होंने श्री राम जय राम जय जय राम ये कीर्तन जब शुरू किया भगवान के मंदिर में ही, तो लोगों ने विरोध किया कि यहाँ तो कृष्ण नाम का ही कीर्तन होता है, कोई श्री राम जय राम यहाँ नहीं कीर्तन करता। लेकिन जब ये कीर्तन में उद्दाम नृत्य बहुत जोरों के साथ शुरू किए और मुंह से जोरों के साथ श्री राम जय राम जय जय राम ये कीर्तन बोलने लगे, आंसुओं के पनारे छूट पड़े और बिल्कुल जोरों से पसीना की बूंदें इतनी जोर से गिर रही थी कि केवल शरीर पर नहीं दिखलाई पड़ता था, ज़मीन पर भी पसीने की बूंदें की दिखलाई पड़ने लग गई और सिर तक के बाल खड़े हो गए, केवल शरीर के ही नहीं सिर के भी बाल खड़े हो गए। तब लोगों ने समझा कि ये कोई दैवी शक्ति है, सिर के बाल इस तरह से नहीं खड़े हो सकते हैं किसी के। तो लोगों ने चरणों में प्रणाम किया और कहा, महाराज आपके अंदर तो या तो चैतन्य महाप्रभु की शक्ति है या भगवान द्वारकाधीश ही प्रवेश कर गए हैं, हम लोग आपको अब नहीं कुछ कहेंगे, आप यही कीर्तन करिए और हमेशा यही कीर्तन यहाँ होगा। आज भी द्वारकापुरी में उस जगह पर भगवान के मंदिर में जो समुद्र की तरफ द्वार है, वहीं पर श्री राम जय राम जय जय राम ये कीर्तन होता है। और प्रेम भिक्षु जी ने वहाँ गरीबों को, संतों को खिचड़ी बांटी थी रोजाना। आज भी वहाँ पर रोजाना बहुत ज़्यादा भीड़ होती संतों की और गरीबों की। सबको खिचड़ी का सुंदर प्रसाद मिलता है भरपेट। लाइन से लोग बैठते हैं और सब श्री राम जय राम जय जय राम का कीर्तन खूब जोर से बोलते हैं और सबको खूब खिचड़ी भरपेट खिलाई जाती है और वो प्रसाद लोग बड़े भाव से प्राप्त करते हैं और बहुत ही सुंदर कीर्तन होता है। मैंने भी वो प्रसाद एक बार वहाँ प्राप्त किया था। जय श्री राधे।
आप लोग sant charitra श्रवण कर रहे थे श्री प्रेम भिक्षु जी महाराज, जिनके जीवन में एक ही भिक्षा की अभिलाषा है, प्रेम की भिक्षा मिले, अर्थात भगवान से प्रेम प्राप्त हो। भाई ये बहुत ही ऊंची चीज है, ये छोटी मोटी वस्तु नहीं है। मन से सकल कामना भागी, केवल राम चरण लय लागी। अर्थात जब सभी कामनाओं का निवारण हो जाता है तब भगवान से प्रेम होता है। आप विचार करिए कि हम लोगों के मन में कितनी कितनी प्रकार की कामनाएं हैं। और तुलसीदास जी महाराज कहते हैं कि राम चरणों से प्रेम तब होता है जब समस्त कामनाओं का निवारण हो जाए। और गीता जी के दूसरे अध्याय में उसी को भगवान ने कहा है, स्थित प्रज्ञ प्रजहाति यदा कामान सर्वान पार्थ मनोगतान आत्मन्यवात्मन तुष्ट स्थित प्रज्ञस्तुदोच्यते। अर्थात जब सब कामनाएं हट जाती हैं और हमें कुछ चाहिए नहीं, हमें केवल प्रभु चाहिए, उनके चरणों का प्रेम चाहिए। और भगवान जिसको मिल गए हैं उसको भी भगवान का प्रेम तब मिलता है जब भगवान से और कुछ नहीं चाहता है। ठाकुर जी तो अपना पीछा छुड़ाते हैं, कुछ दे करके खुश हो जाते हैं। एक भक्त का चरित्र ऐसा मिलता है कि वो भगवान उसकी गोद में बैठते थे आकर के और कहते थे कुछ मांग लो। बहुत गरीब भक्त था वो, और वो भक्त कुछ नहीं मांगता था, कहता था बस आप इसी तरह से आकर के गोद में बैठा करिए, और क्या हमको चाहिए, हमें कुछ मांगना नहीं प्रभु, हमें आप लुभा रहे हैं कि मेरी परीक्षा ले रहे हैं। एक दिन भगवान ने बहुत हट किया कि भक्त कुछ भी, कुछ तो मांगो, अरे जीवन में बहुत सारी चीज़ें चाहिए, कुछ तो मांगो। बहुत गरीब भक्त था वो। तो उसने कहा प्रभु एक बात बताओ कि हम आपसे कुछ मांगें आप तो दे देंगे, फिर जैसे आप रोज़ाना मेरी गोद में आकर बैठकर मुझसे बात करते हैं, क्या ऐसे आकर के गोद में बैठ के आप मुझसे बात करेंगे? भगवान ने कहा तो फिर तो तुमको तुम्हारी चीज़ मिल जाएगी, फिर मैं रोज़ाना क्यों आऊँगा।
भक्त ने कहा, प्रभु मुझे मुझे मेरी कोई चीज़ नहीं चाहिए, मुझे तो ये अच्छा लगता है कि आप मेरी गोद में बैठिए और मुझे कोई इच्छा ही नहीं है। तो भाई, एक तो सारी इच्छाओं का दमन करना पड़ता है, अर्थात हम पूर्ण संतुष्ट हों, पूर्ण निष्काम हों, जो हमको प्रारब्ध से मिला है जो वो उसको हम ठाकुर जी का दिया हुआ माने कि हमारे लायक जितना था भगवान ने हमको दिया है और हमें नहीं चाहिए। मतलब गरीबी हो तब भी, ऐसा नहीं कि अमीरी में ही संतुष्ट हूँ, गरीबी हो तब भी संतुष्ट, दुख हो तब भी संतुष्ट, परेशानी हो तब भी संतुष्ट, और हमें कुछ नहीं चाहिए। प्रभु ने हमारे लिए जो ठीक समझा वही दिया है। इतना संतुष्ट हो, कोई इच्छा न हो, तब भगवान के प्रेम की इच्छा पैदा होती है। तभी वो प्रेम की भिक्षा चाहता है, प्रेम भिक्षु तभी बनता है वो। और भक्तों, भगवान की निरंतर याद ऐसे आवे जैसे किसी प्रेमी की याद प्रियतम को होती है अथवा प्रियतम की याद प्रेमी करता है। और इसके लिए कुछ सिद्धांत की बातें भी बताई गई हैं। निरंतर प्रभु की याद कैसे आए, तो कहते हैं आहार शुद्धो सत्व शुद्धो सत्व शुद्धो ध्रुव स्मृति। अर्थात पहले आहार शुद्ध हो तब सत्व शुद्ध होता है। सत्व शुद्ध होने का तात्पर्य होता है हमारा अंतःकरण शुद्ध होता है, अर्थात चित्त शुद्ध होता है। चित्त शुद्धि बहुत आवश्यक है। चित्त शुद्धि जितनी अच्छी होगी उतना ही भगवान की याद आएगी, क्योंकि भगवान ही अपने लगेंगे फिर। और चित्त जितना ही मलिन होगा, मन का दर्पण जितना ही गंदा होगा, उतना ही भगवान के अतिरिक्त और चीज़ें अपने लगेंगी। भगवान से जुड़े होने के कारण दूसरा कोई अच्छा लगे तब तो ठीक है, जैसे गुरु अपने अच्छे लगे, भगवान के भक्त अपने लगे, भगवान अच्छे लगते हैं इसलिए गुरु जी अच्छे लगते हैं। भाई किसी किसी की और ज़्यादा ऊंची श्रद्धा होती है, गुरु जी अच्छे लगते हैं, भगवान भी अच्छे लगते हैं। लेकिन मैं तो एक सिद्धांत की बात कर रहा हूँ, गुरु जी अच्छे इसलिए लगते हैं कि हमें भगवान अच्छे लगते हैं। गुरु भगवान में तादाद में माना गया है।
भगवान के भक्त हमें अच्छे लगते हैं क्योंकि भगवान अच्छे लगते हैं। भगवान का धाम हमें अच्छा लगता है क्योंकि भगवान अच्छे लगते हैं। भगवान का उत्सव, भगवान का नाम, रूप, लीला, क्योंकि भगवान हमें अच्छे लगते हैं। और भगवान की जगह हमको संसार अच्छा लगता है, बेटा बेटी, बहू, धन संपत्ति। तो भाई ये बिल्कुल खरी बात है कि फिर भगवान अच्छे नहीं लगते हैं। तो जब आहार शुद्ध होता है तब हमारे चित्त की शुद्धि होती है, और जब चित्त शुद्ध होता है, सत्व शुद्धो ध्रुव स्मृति, तो निश्चित ही हमारी स्मृति पवित्र हो जाती है। देखिए, स्मृति पवित्र होने का तात्पर्य क्या है कि हमको विस्मृति हो गई है, हमें जो अपना लगना चाहिए हम वो भूल गए, और जो अपना नहीं लगना चाहिए उसी को अपना मान रहे हैं। यही है स्मृति अशुद्ध होना। और भगवान से अर्जुन ने कहा है कि आपकी कृपा से स्मृति मेरी शुद्ध हो गई। स्मृतिर्लब्धा त्वत्प्रसादान मयाच्युत, हे अच्युत, आपकी कृपा से स्मृति मुझे सच्ची प्राप्त हो गई। अर्थात अब मुझे आप ऐसे अच्छे लग रहे हैं कि आप कहेंगे, आज्ञा करेंगे तो मैं जिसको जिसको आप कहेंगे उसको उसको मैं तीर मार दूंगा, जिसको जिसको कहेंगे उसको प्यार करूंगा। ये अर्जुन ने कहा है गीता जी के अठारहवें अध्याय में। तो जब स्मृति शुद्ध हो गई, अर्थात निरंतर केवल भगवत स्मृति रही, तो भगवान की आज्ञा, भगवान की बातें, भगवान, भगवान की सेवा, भगवान के धाम नाम रूप, भगवान के भक्त सब अच्छे लगते हैं, क्योंकि भगवान अच्छे लगते हैं। तो एक मैंने पहले आपको बताया कि कामनाएं सब मिट जाएं। तो कामनाओं को मिटाने के लिए क्या करना होगा कि मुझे जो प्रारब्धानुसार मिला है उसमें संतुष्ट अपने को पूर्ण रूप से मानना पड़ेगा, अंदर से, ऐसा नहीं कि दबाव से। यदि शुद्ध अपने को संतुष्ट मानेंगे तभी हमको और कोई कामना नहीं होगी। अच्छा, आहार की शुद्धि पर भी ध्यान देना आवश्यक है, तभी चित्त शुद्ध होगा। चित्त शुद्धि के लिए और भी साधन होते हैं, जैसे सेवा करना, परोपकार करना और उसका प्रदर्शन नहीं करना। भाई सेवा में विज्ञापन करना, सेवा में प्रदर्शन करना, और लोगों की वाहवाही चाहना, सम्मानित होना चाहना, ये सब सेवा के मार्ग के कांटे हैं। अर्थात ये गंदी चीज़ें हैं, खराब चीज़ें हैं, ये सेवा में बाधक हैं। सेवा में ये शक्ति होती है कि चित्त शुद्ध होता है, लेकिन ये सावधानी नहीं होगी तो चित्त अशुद्ध भी होता है। इसी तरह से भगवान के नाम कीर्तन में, भक्तों का संग करने में, भगवान की कथा सुनने में, धाम वास करने में, इन सब क्रियाओं में चित्त शुद्धि की शक्ति है। किंतु इन सब के साथ एक बात जुड़ी हुई, आहार शुद्ध हो। आहार शुद्ध हो तब चित्त शुद्ध होगा और तब भगवान की स्मृति निरंतर आती रहेगी। उसमें एक खास बात है कि भगवान को निवेदन करके प्रसाद बना करके ग्रहण किया जाए। केवल अपने स्वाद की दृष्टि से बढ़िया बढ़िया भोजन बना के खा लेना, ये चित्त को अशुद्ध करना है। अच्छा अच्छा हमारे ठाकुर जी को भोग लगे, अपने अपने जीव का ध्यान, अपने पेट का ध्यान न करें। हमारे ठाकुर जी को अच्छा अच्छा भोग लगे, बढ़िया से बढ़िया भोग, एकदम पवित्र शुद्ध, उसमें कोई गंदगी न हो, ऐसा पवित्र भाव कि कोई खराब चीज़ हमारे भगवान को भोग न लगे। फिर भोग लगा करके भक्तों को वितरण किया जाए। और जो भोग लगाने के लिए धन हमने उपयोग में लिया है वो धन पवित्र कमाई का हो। मतलब हमने जितना कमाया, मेहनत किया, वो उसी के अनुसार प्राप्त हो। ऐसा नहीं कि हमने मेहनत किया एक रुपए का और दस रुपए हम उसके ले करके मेहनत से बहुत ज़्यादा पैसा लेते हैं और वस्तुएं खूब मनमानी खरीदते हैं, तो वो हमारी सच्ची कमाई का नहीं हुआ। हमने जितनी मेहनत किया उसी के अनुसार अर्जन किया है, और तब भगवान को प्रसन्नता हो, उनको सुख मिले, इस पवित्र भावना के साथ वस्तुएं ला करके भगवान को भोग लगाया। तो प्रसाद हुआ, प्रसाद को भक्तों में बांटा, उसको बाद पाया भगवान की सेवा के लिए। और फिर इसके बाद फिर ये भी देखना पड़ेगा कि महाराज हमने जो पकाया बनाया उस समय हमारे शरीर की स्थिति क्या थी, कपड़े हमारे गंदे तो नहीं थे, अशुद्ध कपड़े तो नहीं पहने थे। ये सब बहुत, अब इसको कई लोग तो ढोंग मानते हैं इन चीज़ों को, लेकिन यदि आपको भगवान के प्रेम की भिक्षा चाहिए तो ये सब आपको शुरू में करना पड़ेगा। कोई सिद्ध पुरुष है उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं। सिद्ध पुरुष जो होते हैं उनका तो ध्यान भगवान से हटता नहीं, तो जब भगवान से ध्यान हटता नहीं तो ये सब नियम कहाँ से वो पालन कर पाएंगे? तो उनको दोष नहीं लगता। उनको दोष इसलिए नहीं लगता कि उनका भगवान से कहीं ध्यान ही नहीं जाता है, उनको तो कुछ भी खिलाया गया उनको पता ही नहीं चला, तो उनकी बात अलग है। लेकिन यदि हम भक्त हैं, साधक हैं, उपासक हैं, प्रेमी बनना चाहते हैं तो भगवान को अच्छा अच्छा शुद्ध सात्विक भोग लगाना पड़ेगा। अब सात्विक वाली बात बहुत विस्तृत है। उस बात को समझने के लिए आपको शास्त्रों की बात माननी पड़ेगी कि सात्विक भोजन क्या होता है, वही भोग लगाएं। रजोगुणी भोग भोजन का भोग नहीं लगा लगता भगवान को, तमोगुणी भोजन का भोग भगवान को नहीं लगता है। और कोई तमोगुणी रजोगुणी भोजन का भोग लगाता है तो भगवान उसको ग्रहण नहीं करते हैं, तो भगवान का वो प्रसाद नहीं हुआ। और जब प्रभु का प्रसाद नहीं हुआ तो उससे हमारी चित्त शुद्धि कैसे होगी और प्रभु का प्रेम कहाँ से प्राप्त हो जाएगा? जैसे मैंने बताया कि जितनी हमने मेहनत की है उतनी ही हमको मुद्रा धन अर्जन में प्राप्त हो, तब तो ईमानदारी का है, ज़्यादा है तो बेईमानी का है। इसी तरह से साधु पुरुष जो हैं अर्थात विरक्त जो हैं, उनके लिए अयाचित द्रव्य होना चाहिए। लोगों को बहका करके, ठग करके, मांग करके, भुलावा दे करके, चतुराई से धन जो प्राप्त किया जाता है वो धन साधु के लिए सात्विक नहीं होता है। साधु यदि बिना मांगे धन प्राप्त कर लेता है, अर्थात उसको बिना मांगे जो प्राप्त हो रहा है, ठाकुर जी ने दिया है ऐसा वो मानता है, तो उसके लिए कल्याणकारी होता है। और यदि उसने चतुराई से लोगों को बहकार के लिया है तो वो सात्विक धन नहीं होता है, वो रजोगुणी तमोगुणी हो जाता है, तो उसका भोग भगवान को स्वीकार नहीं होता। अयाचित द्रव्य जो होता है अपने आप प्राप्त हुआ तो उसमें ये भाव रहता है कि भगवान ने इस पैसे को भक्तों के द्वारा हमारे पास भेजा है, और यदि ऐसा नहीं है तो हम अपनी चालाकी मांगेंगे, तो चालाकी वाली चीज़ तो भगवान को पसंद नहीं आती है। इसलिए संत के लिए अयाचित द्रव्य ही कल्याणकारी होता है, उसी का भोग लगता है। अब खास बात एक और बताने की है कि भोग में जैसे तमोगुणी चीज़, दुर्गंधित चीज़, ये सब भोग लगना ही नहीं चाहिए। और स्वाद के लिए गंदे मसाले और गंदे तेल, गंदे घी, अशुद्ध मिलावट वाले ये नहीं भोग लगने चाहिए। इसी तरह से लहसुन, प्याज और बैगन, इन तीन चीज़ों का भोग भगवान को नहीं लगता। अब आप इनका कारण जानना चाहेंगे तो बहुत बड़ी-बड़ी कथाएं आपको सुननी पड़ जाएंगी और उतना इस संक्षिप्त प्रवचन में सुनाया नहीं जा सकता है। लेकिन ये बात पक्की है कि इनकी ओरिजिन गंदे तरीके से हुई है, गलत था इनका जन्म, इनका उत्पन्न होना, इनका उद्भव, इनकी ओरिजिन लहसुन प्याज और बैगन की गंदी ही थी। एक कारण तो ये है। दूसरा, चित्त को अशुद्ध करते हैं, मन को खराब करते हैं, भगवान को स्वीकार नहीं होते हैं। इसलिए लहसुन प्याज और बैगन का भोग रसोई घर में नहीं जाना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि बाहर खा लेना चाहिए, बाहर भी नहीं खाना चाहिए। और अपने ठाकुर जी के लिए रसोई में आने भी नहीं देना चाहिए, एक छिलका भी, एक पत्ती भी। और कहीं भी निमंत्रण में जाओ, शादी में जाओ, भोज भंडार में जाओ, वहाँ भी लहसुन प्याज और बैगन भक्त को नहीं खाना चाहिए, नहीं तो उसका शरीर अशुद्ध हो जाता है, मन अशुद्ध हो जाता है, चित्त अशुद्ध हो जाता है, रसोई घर अशुद्ध हो जाता है और भगवान उस भोग को स्वीकार नहीं करते हैं। और बहुत दिन तक वह अशुद्धि रहती है, वह अशुद्धि बहुत दिन तक रहती है, इसलिए इससे बिल्कुल बचना चाहिए। और देखिए, यदि वो धन चोरी से आया हो तो संत का भी हृदय खराब करता है वो। बहुत सी कथाएं इस विषय में हैं। एक उत्तराखंड का राजा था, उसने एक बहुत बड़े सिद्ध संत को बुलाया था अपने यहाँ भोजन करने के लिए। और वो जब जाने लगे, पहले भी कई बार बुलाता था तो महाराज जी बड़े प्रेम से आते थे जाते थे, लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि वो जाते समय एक हीरे के हार चुरा ले गए। और चार दिन बाद उनको याद आया संत को कि ये चोरी किया था मैंने, तो वो वापस करने आए। राजा उनके प्रति श्रद्धावान था, इसलिए वो नाराज नहीं हुआ। लेकिन फिर संत ने पूछा कि महाराज, मेरे मन में ये विकार आया क्यों? मैंने हीरे का हार आपके यहाँ से चोरी क्यों किया? आप कृपा करके पता करिए कि उस दिन जो रसोई बनी थी वो राशन कहाँ से आया था। तो मालूम किया गया तो ये किसी तरह से मालूम हो गया, पता चल गया कि वो चोरों को पकड़ा गया था, जो राशन की चोरी करते थे, ऐसे चोरों को पकड़ा गया था। और वो चोर लोग जो मिले हुए थे कुछ व्यापारियों से, और कैसे भी वो चोरी का धंधा करते थे, तो वो चोरों से को पकड़ करके वो अनाज छुड़ाया गया था। तो वो चोरी का अनाज था जिसका भोजन बना था, जो संत ने खाया था। इसलिए उनका बुद्ध मन और बुद्धि सब खराब हो गया, चित्त अशुद्ध हो गया। और वो कहाँ भगवान के भक्त थे और कहाँ चोरी की बात उनके दिमाग में आ गई। तो ऐसे तो बहुत सारी कथाएं हैं, बिल्कुल सत्य कथाएं, सत्य कथाएं हैं, किंतु अब उनका ज़्यादा विस्तार मैं नहीं कर रहा हूँ।
क्योंकि बात थोड़े में ही सुनानी है आपको। तो आपको लहसुन, प्याज, बैगन न तो रसोई घर में लाना है, न कहीं बाहर खाना है। यदि आप भगवान के भक्त हैं तो बहुत पवित्रता से भोजन करना है और एकादशी के दिन व्रत करना है। एकादशी के दिन व्रत में छूट केवल उसको रहती है जो बहुत छोटा बच्चा हो, साल दो साल तीन साल का बच्चा, या बहुत बीमार कोई हो उसको छूट रहती है, या कोई अतिशय वृद्ध हो तो उसको छूट रहती है। नहीं तो सभी लोगों को एकादशी के दिन फलाहार करना चाहिए या जलाहार या दुग्धाहार करना चाहिए। तभी भगवत भक्ति के पथ में अर्थात प्रेम के पथ में आप अग्रसर हो सकते हैं। अब आज इस विषय में इतनी चर्चा है। श्री राधे राधे।